एक हवस की भूकी पुलिस वाली अपने पती को छोड़ कर तहसीलदार के साथ ब्याहर अचाना चाहती थी और फिर बदले में उसको मिलती है दर्दनाक मौत आखिर ऐसा क्या हुआ था इस घटना के पीछे की सचाय को जानने के लिए आप हमारे वीडियो को अंतर तक जरूर देखेगा नमस्कार मैं हूं सुदेश कुमार और तिरचीवा चैनल में आपका स्वागत है दोस्तो यह घटना है उत्तर प्रदेश के बिजनौर की उत्तर प्रदेश के बिजनौर में एक रुची सिंग नाम की एक लड़की रहा करती है जिसकी उमर है 22 साल अभी अभी जवान होई है और वह चाहती है कि उसका कोई हमसफर हो उसके साथ वह राते रंगीन करे दोस्तो वह फेज़ुक पर अपनी मन पसंद के लड़के ढूने में लगी हुई रहती है तब ही क्या होता है दोस्तो उसकी मुलाकात 2017 में उसकी मुलाकात फेज़ुक पर पदमेश स्रीवास्तव से होती है जिसकी उमर होती है 36 साल और दोस्तो यहां पर रुची भी अपनी होती बुजाना चाहती है और पदमेश स्रीवास्तव भी अपनी होती ही उससे बात्चीत करता है क्योंकि पदमेश स्रीवास्तव की उमर 36 साल है और उसकी साधी हो चुकी है और वह प्रताब गड़के तहसीलदार की जूटी पर नुक्त है दोनों में दोस्ती बढ़ जाती है और दोस्ती धीरे-धीरे प्यार का रूप लेने लगती है हाला कि प्यार यहाँ पर नहीं था दोनों ही अपनी अपनी हवस को बुजाना चाहते थे दोनों एक दूसे से प्यार करने लगते हैं एक दूसे से छुपचुपख के मिलने लगते हैं और oo rooms में, hotel में, special hotel में room book करवा दिया जाते है मिलने के लिए दोनों अपने जिस्म की हवस को मिटा रहे होते हैं इसी तरह से मामला तीन साल तक चलता रहता है दोस्तों उसके बाद क्या होता है रुची सिंग की साधी हो जाती है एक पुलिस कॉंस्टेबल से अब वह पुलिस कॉंस्टेबल के इस घर दुलहन बन कर जाती है और कुछी समय के बाद उसकी भी डूटी पुलिस कॉंस्टेबल में लग जाती है यानि कि वह भी पुलिस कॉंस्टेबल बन जाती है समय अच्छे से गुजर रहा होता है लेकिन रुची को रह रहकर अपने पुराने प्रेमी जो तैसिलदार था उसकी याद सता रही होती है वह अपने प्रेमी जो तैसिलदार उसके साथ एक दूसरे के साथ मिलकर अपनी हवस को पूरा करने लगते हैं इसी तरह से मामदा चल रहा होता है और आब रुची अपने पती को तलाक देना चाहती है और रुची चाहती है कि मैं तो तहसिलदार के साथ ही अपना जीवन गुजारूंगी दोस्तो आप क्या होता है रुची अपने पती के ऊपर उत्पीरन का आरोप लगा देती है और उससे तलाग ले लेती है अब तलाग के बाद रुची उस तहसिलदार से कॉंटेक करना चाहती है तहसिलदार का नाम होता है पदमेश स्रीवास्ताव उससे कहती है कि मैं अब तुमसे साधी करना चाहती हूँ मैंने तुम्हारे लिए अपने पती को तलाग दे दिया है लेकिन दोस्तों पदमेश स्रीवास्तर तो उससे सिर्फ और सिर्फ टाइम पास कर रहा था वो उसको पत्नी बनाने के लिए तयार ही नहीं था वो उससे कह देता कि मैं तुमसे साधी नहीं कर सकता लेकिन रुची सिंग उसके उपर दवाब बनाने लगती है और आप रुची सिंग ये कहती है अपने हैसिलदार प्रेमी से कि अगर तुमने मुझे साधी नहीं की तो मैं तुम्हें बदनाम कर दूँगी सभी लोगों को तुम्हारी करतूत के बारे में बता दूँगी तुम्हारी पत्नी को भी बता दूँगी लेकिन दोस्तों पदमेश स्रीवास्तव उससे फिर भी साफ इंकार कर देता है कि मुझे तुमसे साधी नहीं करनी है उसके बाद एक दिन रुची सिंग पदमेश स्रीवास्तव की पत्नी जिसका नाम होता है प्रगती उसके पास फोन कर देती है और सारी घटना उसको बता देती है अब क्या होता है पदमेश स्रीवास्तव की जो पत्नी होती है प्रगती वह भी रुची से वापस लड़ने लगती है और कहने लगती है कि तू मेरे पती का पीछा छोड़ दे उन दोनों में लड़ाई होती है लड़ाई सांथ हो जाती है और जो प्रगती होती है वह अपने पती तहसीलदार से कहती है महारा तो किसी लड़की के साथ चक्कर है अब दोनों पती और पत्नी में आपस में जगड़ा हो जाता है लेकिन जो तहसीलदार होता है पदमेश स्रीवास्तव्य कहता है कि मैं इस लड़की के साथ सिर्फ पूसरिफ टाइम पास कर रहा था और आप यह मेरे गले पड़ चु उसके बाद हमें कोई दिक्कत नहीं होगी वरना एक कल समाज में जाएगी लोगों के सामने कहेगी और तुम्हारी और हमारी थूतु हो जाएगी समाज के अंदर बेई जती हो जाएगी अब दोस्तों तहसीलदार पदमेश स्रीवास्तव मान जाता है अब वह उसको रुच पदमे श्री वास्तव अपने रूम पर बुलाता है रात्वार को उसके साथ सारी समन बनाता है उस जूस के गलास में नीन्द की गोलिया मिली होई थी रुची सिंग जैसे उस जूस के गलास को पी थी तो वह बहुस हो जाती है उसके बाद पदमे श्री वास्तव का दोस्त नामवर सिंग उसको जान से मार देते हैं गला धवा करके जहांपर रोचे शिंग डूटी किया करती थी वहाँ पर वह जब नहीं पहुंसती है तो पुलिस को परेशानी होती है कि आखिर वह गई कहा है तो इसको धर-धर ढूंड रही होती है तब ही पुलिस को information मिलती है पबलिक के द्वारा कि इस नाले के अंदर एक लड़की की dead body पड़ी हुई है पुलिस वहाँ पहुंचती है रुची को निकाला जाता है और उसको पहचान लिया जाता है दोस्तों उसके बाद पुलिस मामले की छानमीन में जुढ जाती है रुची की call details वगएरा चेक की जाती है तो पुलिस को पता लग जाता है कि यह पदमेश स्रीवास्तव के contact में ज़्यादा रहती थी पुलिस पदमेश स्रीवास्तव से पूस्तास करती है सक्ती से पूस्तास जब की जाती है तो वह सारी घटना अपने मुह से बया कर देता है वह कहता है कि मैं इससे 3-4 साल से प्यार करता हूँ और यह मेरे गले पढ़ना चाहती थी मुझसे साधी करना चाहती थी और मैं साधी करना ही सकता था क्योंकि मैं पहले से साधी सुधा था और मैंने फिर अपने पतनी और अपने दोस्त के साथ मिलकर इसकी मौत की साजिस रची और हमने इसको जूस में नींद की गोलिया मिला कर इसको जूस पिलाया उसके बाद इसकी गर्दन को दबा कर इसको मौत के गाट उतार दिया दोस्तो पुलिस तीनों लोगों को अरेस्ट कर लेती है जेल में भेज दिया जाता है और उनके उपर मुकदमा दर्ज किया जाता है अब यहाँ पर क्या आप कहना चाहोगे दोस्तो यहाँ पर अवैस सम्मंदों का आंथ हमेशा खौपनाक ही होता है कभी भी आप सुनोगे जब भी कोई वारदात होती है तो वहाँ पर अवैस सम्मंद जादतर देखने को मिलते हैं और जो भी लोग अपने पतियों को छोड़कर अवैस सम्मंद बनाते हैं तो उसका अंजाम हमेशा ही खौपनाक होता है तो दोस्तों यहाँ पर किसकी गलती है क्या रोची सिंग की गलती है या फिर उसके प्रेमी पदमेश स्री वास्तव की गलती है या उसकी पतनी की गलती है किसकी आपको गलती यहाँ पर लगती है और इस गटना से हमें क्या सीखने को मिलता है हमें सीखने को यही मिलता है कि हम किसी दूसरे के साथ अवेज सम्मन्नों में ना रहें जितना हो सके अपना बचाव करके रहें वरना इनका इंजाम बहुत खतरनाक होता है तो दोस्तों आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं क्या रोची के साथ जो हुआ वे सही हुआ क्योंकि उसने अपने पती को भी धोका दे दिया और पहले से यह मौज मस्ती करना चाहती थी या फिर पदमेश्री वास्तव ने गलत किया उसकी पत्मी ने भी गलत किया क्योंकि पदमेश्री वास्तव खुद करेक्टरलेस था तो आप अपनी राय जो भी कुछ कहना चाहते कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं दोस्तो अगर आप हमारे वीडियो को पसंद करते हैं तो इनको सेर जरूर कर दिया करें यह हमारे उपर बहुत बड़ा आपका उपकार होगा और हमें आगे बढ़ने का मौका मिलेगा